नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे, अगर आप बकरी पालन का व्यवसाय प्रारंभ करना चाहते हैं लेकिन पैसे की कमी के चलते आप अपना व्यवसाय प्रारंभ नहीं कर पा रहे हैं, तो आज हम आपको बकरी पालन के व्यवसाय के लिए भारत सरकार की तीन ऐसी योजनाओं की जानकारी देने वाले हैं, तीन ऐसी स्कीम्स की जानकारी देने वाले हैं जहां पर सरकार पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए तैंतीस परसेंट Subsidy भी दे रही है। इसके साथ ही साथ आपको बहुत ही कम ब्याज दर पर यह लोन दिया जाता है। तीसरी और सबसे बड़ी जो इनकी खूबी है वो यह है कि अगर आप इन तीन में से किसी एक योजना का फॉर्म भर देते हैं तो आपको सौ प्रतिशत लोन मिल ही जाएगा। यानी यहाँ पर यह डर नहीं है कि आप फॉर्म भरेंगे आपको लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा, हंड्रेड परसेंट इन स्कीम के माध्यम से आपको लोन मिल जाएगा। क्योंकि इन स्कीम्स के ऊपर गवर्नमेंट का बैंकों के ऊपर बहुत ज्यादा दबाव होता है, सरकार बहुत ज्यादा इस पर नजर रखे हुए है कि अगर कोई भी आवेदक, कोई भी किसान बकरी पालन के व्यवसाय के लिए यहाँ पर आवेदन करता है तो उसे लोन दिया जाए सौ फीसदी। तो कुल मिलाकर के आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगा। अगर आप इन तीन में से किसी भी एक योजना का फॉर्म भरते हैं आपको Subsidy भी मिल जाएगी, साथ ही आपको लोन सौ प्रतिशत मिल जाता है और यहाँ पर आपको बहुत ही कम ब्याज दर पर यह लोन दिया जाता है। तो दोस्तों वीडियो में आगे हम आपको पूरी जानकारी इस विषय पर देने वाले हैं कि वो कौन सी तीन योजनाएं हैं, आपको कितना लोन मिल सकता है इन योजनाओं के माध्यम से, इसके अलावा इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, किस ब्याज दर पर आपको यह लोन दिया जाता है, इसमें आपको मैक्सिमम कितनी Subsidy मिल सकती है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है यानी पात्रता शर्तें क्या है, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बहुत ही विस्तार से बताने वाले हैं। यानी एक एक चीज आपके सभी एक एक डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो अगर आप भी बकरी पालन के व्यवसाय करने का मन बना रहे हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पर आप आए हैं। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लीजिएगा, सौ प्रतिशत आपको बकरी पालन के व्यवसाय के लिए लोन भी मिल जाएगा और आप अपना व्यवसाय शुरू भी कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को इस पूरे विषय पर विस्तार से जानकारी दें उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सरकार पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए बकरी पालन के व्यवसाय के लिए कई स्कीम्स चला रही है। कई तो ऐसी स्कीम्स हैं जिनमें आपको पचास परसेंट अनुदान दिया जा रहा है, यानी पचास परसेंट Subsidy मिल सकती है। जी हां दोस्तों, अगर हम बात करें राष्ट्रीय पशुधन मिशन तो वहां पर आपको पचास परसेंट Subsidy मिल रही है, लेकिन वो बहुत बड़ी स्कीम्स हैं। वहां पर आप अगर आप कोई बड़ा बिजनेस डालना चाहते हैं, बकरी पालन का बहुत बड़ा फार्म खोलना चाहते हैं, तो फिर आप उन स्कीम्स में आवेदन करिएगा। उसके अलावा एक पीएमईजीपी स्कीम है, आप वहां पर भी बकरी पालन के व्यवसाय के लिए आवेदन कर सकते हैं, वहां पर आपको पैंतीस परसेंट Subsidy मिल जाती है। तो अगर आपको बड़ा गोट फार्म डालना है, तीन सौ बकरी, पांच सौ बकरी, इस तरह का अगर आपको गोट फार्म डालना है तो आप इन बड़ी स्कीम्स में से लोन प्राप्त कर सकते हैं।
लेकिन इनमें थोड़ा लोन प्राप्त करने का प्रोसेस थोड़ा जटिल होता है, बहुत ही आसानी से लोन यहाँ पर नहीं मिल पाता है। लेकिन जो हम आज आपको बताने वाले हैं, तीन योजनाओं की जानकारी देने वाले हैं, उनमें आपको लोन थोड़ा कम मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर प्रक्रिया जो है वो बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से लोन मिल जाता है। तो मेरा भी आप सभी से कहना है, अगर आप व्यवसाय शुरू करने जा रहे हैं तो इन स्कीम से लोन लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको छोटा लोन मिलेगा और आप छोटा व्यवसाय शुरू करेंगे। जब आपको लगे कि हाँ मेरा व्यवसाय चलने लगा है, तो फिर आप इन स्कीम से लोन लेकर के आप बड़ा गोट फार्म डाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं कि जो बकरी पालन का व्यवसाय है वो पिछले पाँच दस सालों में बहुत तेजी से बढ़ा है। देश के जो किसान भाई हैं, जो पशुपालक भाई हैं, उन्होंने बकरी पालन का व्यवसाय करके लाखों रुपए महीने कमाए हैं और कमा रहे हैं। तो आप भी अगर बकरी पालन के व्यवसाय करके लाखों रुपए महीना कमाना चाहते हैं, घर बैठे आपके पास छोटी सी जगह है, आप बकरी पालन का व्यवसाय कर सकते हैं, तो फिर दोस्तों यहाँ पर हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं वहां से आप लोन प्राप्त करके बकरी पालन का लोन ले सकते हैं और आसानी से अपने जीवन में खुशियां ला सकते हैं। लाखों रुपए महीने आप आमदनी बकरी पालन के व्यवसाय से कर सकते हैं। आइए अब हम आपको तीनों स्कीम्स की जानकारी देते हैं कि किन किन स्कीम्स से आपको यह लोन मिल सकते हैं बकरी पालन के व्यवसाय के लिए। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं यहाँ पर एक S G S Y scheme है जो कि देश के सभी राज्यों में चलाई जा रही है, यानी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, विशेष रूप से गांवों के लिए है। जो गांव में लोग हैं, किसान भाई हैं, पशुपालक भाई हैं, वो इस स्कीम से लोन प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा एक दूसरी योजना है अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, ये भी पूरे देश में सभी राज्य सरकारों के द्वारा चलाई जा रही है, तो आप अगर चाहें तो इस योजना से भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप S C S T category से हैं तो फिर यहाँ पर आपको एस सी पी स्कीम के तहत लोन मिल सकता है, यानी स्पेशल कंपोनेंट प्लान, यहाँ से आपको लोन आसानी से मिल जाता है। दोस्तों अगर हम इनमें Subsidy की बात करें कि आपको इनमें कितनी Subsidy मिलती है, तो दोस्तों वैसे तो इसमें आपको तैंतीस परसेंट Subsidy मिलती है, लेकिन मैक्सिमम जो इसकी Subsidy है वो सिर्फ दस हजार रुपए है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप तीस हजार रुपए का लोन लेते हैं तब भी आपको यहाँ पर दस हजार रुपए Subsidy मिलती है। वहीं अगर आप एक लाख रुपए का लोन लेते हैं तब भी यहाँ पर आपको Subsidy सिर्फ दस हजार रुपए ही दी जाती है। तो कुल मिलाकर मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि इसमें जो अधिकतम Subsidy है इन तीनों स्कीम में वो मैक्सिमम दस हजार रुपए है। वहीं जो ये एस सी पी है ये एस सी और एस टी के लिए है। बाकी जो दो योजना मैंने आपको बताई, एस जी एस वाई यानी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना और अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, इनमें मैं आपको बताना चाहता हूं अगर आप S C S T category से हैं तो आपको दस हजार Subsidy मिलेगी। वहीं अगर आप जनरल और ओबीसी कैटेगरी से हैं तो फिर आपको यहां पर सात हजार पांच सौ रुपए की Subsidy मिलेगी। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर आप इन स्कीम से लोन प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ पर आपको Subsidy का लाभ भी मिल जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें कि इसकी प्रक्रिया क्या होती है, किस तरह से आपको लोन मिल सकता है और कितना लोन मिल सकता है, तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि इसकी जो प्रक्रिया है बहुत ही सरल, बहुत ही आसान है। आपको कहीं भी बहुत ज्यादा दौड़ भाग नहीं करनी है। आपको सिर्फ एक बार अपने विकास खंड यानी ब्लॉक जाना है।
वहां पर जाने के बाद एक ऑफिस इसके लिए अलग से बनाया गया है कि अगर जो लोग रोजगार के लिए आए हैं, जो उनके विकास खंड के जो ब्लॉक के लोग बेरोजगार हैं, वो वहां पर जाकर के संपर्क कर सकते हैं। उसके लिए एक अलग से अधिकारी नियुक्त किए गए हैं, उनसे आप मिलिए, उनको बताइए कि हम बकरी पालन का व्यवसाय करना चाहते हैं, तो वो आपको बता देंगे कि आप किस, पहले चीज तो आपको बताना होगा आप किस वर्ग से हैं। अगर आप S C S T category से हैं तो वो एस सी पी स्कीम के तहत आपकी फाइल बना देंगे। तो आपको वहां से एक फॉर्म प्राप्त कर लेना है, चाहे आप एस जी एस वाई का ले आइए, चाहे आप एस सी पी का ले आइए और चाहे आप अंबेडकर विशेष रोजगार योजना का ले आइए, वहां पर आपको सभी तरह के फॉर्म मिल जाएंगे। वो फॉर्म आपको वहां से लेके चले आना है, उसको फिल कर लेना है। उसमें आपको अपना एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगा लेना है, अपना एक्टिव मोबाइल नंबर लिख देना है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगा देना है। जिस भी बैंक से आप लोन चाहते हैं, जिस भी बैंक में आपका बचत खाता है, आपके क्षेत्र का जो भी बैंक हो, आपके सर्विस एरिया का, उसकी पासबुक की आपको फोटोकॉपी लगा देनी है। आप आय प्रमाण पत्र लगाना है और अगर आप यहाँ पर S C S T category से हैं तो फिर दोस्तों यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र भी लगाना होगा, अपना निवास प्रमाण पत्र भी लगाना होगा, जो कि जिला स्तर से एस डी एम महोदय के द्वारा जारी किया जाता है, तहसील स्तर से, वो आपको यहाँ पर लगाना होता है। इतने डॉक्यूमेंट लगा करके आप वहां पर जब जाएंगे अपने ग्राम प्रधान के पास, उनसे इसका अनुमोदन करा लेंगे। अनुमोदन कराने के बाद आप ये फॉर्म ले जाकर के, चाहे आप प्रधान से करा लें या जो बीडीसी होते हैं क्षेत्र पंचायत, आप उनसे भी इसका अनुमोदन करा सकते हैं। ले जाकर के आपको ब्लॉक में उन्हीं अधिकारी के पास इस फाइल को जमा कर देना है। ये सभी डॉक्यूमेंट आप उसके साथ में नत्थी कर लेंगे और फॉर्म को ऊपर लगा लेंगे और वहां पर जाकर के जमा कर देंगे। उसके बाद दो से चार दिन में आपकी फाइल ब्लॉक से वो अप्रूव हो जाएगी। वहां से अप्रूव होने के बाद वो संबंधित बैंक को भेज दी जाएगी जिस बैंक की आपने पासबुक की फोटोकॉपी लगाई है। बचत खाते की पासबुक की फोटोकॉपी आप जिस भी बैंक की लगाए हैं उसी संबंधित बैंक को आपकी वो फाइल भेज दी जाएगी। बैंक इसकी पात्रता की जांच करेगा, बैंक आपके गांव आ सकता है, बैंक के अधिकारी आपके गांव आएंगे, पता करेंगे आप गांव में रहते हैं नहीं रहते हैं, आपका सिविल स्कोर सही है या नहीं है। सबसे मेन चीज यहाँ पर बस एक ही देखी जाती है कि आपका जो सिविल स्कोर है वो ठीक है या नहीं है। अगर आप डिफॉल्टर हैं तो फिर आपको लोन नहीं मिलेगा। अगर आप डिफॉल्टर नहीं है किसी बैंक के तो दोस्तों आपको सौ प्रतिशत यहाँ पर लोन मिल जाएगा। और यहाँ पर किसी भी तरह की रिक्वायरमेंट जरूरत नहीं होती है, ना ही आपको किसी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, ना ही यहाँ पर अन्य कोई सर्टिफिकेट की आवश्यकता है। बस यहाँ पर आवश्यकता है तो सिविल स्कोर की। अगर आपका सिविल स्कोर सही है तो फिर दोस्तों आपकी यहाँ पर फाइल बैंक तैयार कर देगा। बैंक आपकी फाइल को सैंक्शन कर देगा कि हाँ मैं इनको इतने रुपए का लोन दे पाऊंगा। आप पहले उसमें लिख करके देंगे कि आपको कितने रुपए का लोन चाहिए। आप जो फॉर्म भरेंगे उस फॉर्म में आप ब्लॉक में जब जमा करेंगे तो उसमें आप अमाउंट लिखेंगे कि हमें कितने रुपए की लोन की आवश्यकता है, हम कितनी बकरी का पालन करना चाहते हैं, तो वो चीज आप लिख करके देंगे, लेकिन वो मान्य नहीं होगा। उसके बाद जब बैंक आपकी फाइल आएगी तो बैंक के जो लोन ऑफिसर हैं वो वहां पर उसे सैंक्शन करेंगे और सैंक्शन करते समय वो वहां पर अमाउंट लिख देंगे कि हम इन्हें इतने रुपए का लोन दे सकते हैं। तो जनरली क्या होता है, अगर आप एक लाख रुपए की लोन की डिमांड करते हैं तो वहां पर साठ से सत्तर हजार रुपए वो वहां पर सैंक्शन करते हैं, यानी यहाँ पर तीस से चालीस परसेंट अमाउंट वो कम सैंक्शन करते हैं जितना भी अमाउंट आप बताते हैं। तो वो सैंक्शन करके आपकी संबंधित ब्लॉक को एक फाइल फिर से भेज देंगे, यानी आपकी जो Subsidy है उसकी डिमांड करेंगे कि हम इनका लोन स्वीकृत कर देंगे, आप इनकी Subsidy दे दीजिए।
चार से आठ दिन में आपकी Subsidy ब्लॉक से आ जाती है बैंक। जैसे ही आपकी Subsidy आ जाएगी, बैंक आपको फोन करके सूचित करेगा। आप बैंक जाएंगे, एक फाइल तैयार की जाएगी बकरी पालन की और उसमें आपके हस्ताक्षर होंगे, आपके फोटो लगेंगे, आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट जमा होंगे और दोस्तों आपका जो लोन है वो ओपन अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों पैसा आपके सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर आपको पचास हजार रुपए का लोन स्वीकृत किया गया है, दस हजार आपकी Subsidy मिला करके साठ हजार रुपए आपके सेविंग अकाउंट में डाल दिए जाएंगे और आप उसे निकाल करके बकरी ला सकते हैं। उसके साथ बैंक क्या करेगा कि आपकी जो बकरियां होंगी उनको आपको टैग लगवाना होगा, बैंक उनका बीमा करा देगा, यानी इंश्योर्ड कर देगा, ताकि बैंक का भी पैसा सुरक्षित रहे और आपका भी पैसा सुरक्षित रहे। अगर आपकी बकरियों के साथ कोई अनहोनी होती है तो वहां पर बीमा कंपनी के द्वारा क्लेम मिल जाए, जिससे बैंक का भी लोन सुरक्षित रहेगा। उस दशा में दोस्तों उसके बाद आपको अगर हम ब्याज दर की बात करें कि किस ब्याज दर पर यह लोन आपको दिया जाता है, तो इसकी जो ब्याज दर होती है वो दस परसेंट वार्षिक होती है, यानी सामान्य ब्याज दर है, कोई बहुत अधिक ब्याज दर नहीं है। दस परसेंट ब्याज कोई बहुत अधिक नहीं होता है अगर आप पैसा किसी व्यवसाय में लगाते हैं। अगर आप वो पैसा लेकर के उधर उधर खर्च कर देते हैं तो फिर ब्याज आपको बहुत लगेगा, लेकिन अगर आप पैसा ला करके व्यवसाय में लगा रहे हैं तो दस परसेंट ब्याज कोई बहुत नहीं होता है, दस परसेंट ब्याज वार्षिक होता है। तो दोस्तों ये एक परसेंट महीने भी नहीं आ रहा है, यानी दस परसेंट ब्याज आपको वार्षिक देना है इसमें। और दोस्तों अगर हम बात करें इस लोन को आपको कितने दिन में रिपेमेंट करना है, तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं इसका रिपेमेंट आपको पांच वर्षों में करना होता है। छमाही इसकी किस्तें होती हैं, यानी साल में आपको दो किस्तें देनी होती हैं। जब से आप लोन ले रहे हैं इसके छह महीने बाद आपको पहली किस्त देनी है, एक वर्ष पूरा होगा दूसरी किस्त देनी है। तो कुल मिलाकर के पांच वर्षों में दस किस्त बनेंगी। उन दस किस्तों में आपको इस लोन को अदा करना होगा। Subsidy आपको पहले ही मिल जाती है, लोन आपका पचास हजार रुपए का होगा और दस हजार Subsidy मिलाकर के आपको साठ हजार रुपए मिल जाते हैं। तो कुल मिलाकर के इस तरह से आप बकरी पालन का व्यवसाय प्रारंभ कर सकते हैं और अपने जीवन में खुशहाली ला सकते हैं। दोस्तों इन तीन में से किसी भी स्कीम से अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो तीनों का प्रोसेस सेम है। इसी तरह से आपको तीनों स्कीम, स्कीम का आवेदन करना है। तीनों के फॉर्म आपको ब्लॉक में मिल जाएंगे, तीनों का लोन भी इसी तरह से होता है, अन्य कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं लगते हैं। दोस्तों आशा करते हैं बात आपकी समझ में पूरी तरह से आ गई होगी। अगर आप बकरी पालन का व्यवसाय करना चाहते हैं तो इन तीन में से किसी भी एक स्कीम से लोन प्राप्त करके बकरी पालन का व्यवसाय प्रारंभ कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।